नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गुजरात दौरे में भी बुलानी पड़ी भाड़े की भीड़, लोगों ने मोदी की सभाओं को नकारा। जैसा कि आप जानते हैं कि गुजरात में चुनावी सरगर्मी अपने उफान पर है, हर पार्टी एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के दो दिवसीय दौरे पर हैं और करोड़ों की योजनाओं का लोकार्पण किया जा रहा है। लेकिन कथित मुफ्त की रेवड़ियों और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रचार के बावजूद, भारी पोस्टर बैनर के बावजूद जब सभाओं में भीड़ नहीं आई तो खेल किया गया है। कैसे खेल किया गया है वो हम आपको बताएंगे। उससे पहले आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत में खड़ी की गई इस भीड़ की वीडियो देखिए। पहले वीडियो देखिए, फिर इसके पीछे की पोल खोलते हैं। तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे लोग एक के ऊपर एक चढ़े जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाथ हिला रहे हैं तो लोग भी हाथ हिला रहे हैं और ये रोड शो का नज़ारा है, गुजरात का नज़ारा है, आज का नज़ारा है। लेकिन आप अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो भीड़ है, ये भीड़ अपने मन से नहीं आई है बल्कि भाड़े की भीड़ है, तो आप क्या कहेंगे? गुजरात में, गुजरात में जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अपना गढ़ कहते हैं, वहां पर भी अगर भाड़े की भीड़ बुलानी पड़े तो आप क्या कहेंगे? आम आदमी पार्टी ने इसको लेकर काफी हमला बोला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चुनावी जो जैसा प्रचार किया जा रहा है, जो कुछ भी हो रहा है गुजरात में और जैसे भाड़े की भीड़ को बुलाया गया है, उसको लेकर लगातार हमलावर है आम आदमी पार्टी। इसी को लेकर गुलाब सिंह यादव आम आदमी पार्टी नेता हैं, ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि आज गुजरात में प्रधानमंत्री की सभा में 2400 सरकारी बस गई हैं। सारे कंडक्टर व ड्राइवर के ग्रुपों में मैसेज चल रहा है कि रिटर्न आते वक्त सारे कंडक्टर सवारियों को बोलेंगे कि ये सरकार सिर्फ भाषण कर रही है, एक मौका केजरीवाल को देना चाहिए। तो ये भाड़े की भीड़ है, 2400 बस सरकारी बसों में भरकर लाई गई भीड़ है और मैसेज चल रहा है कि हर कंडक्टर सवारियों से ये कहेगा कि मोदी सरकार सिर्फ जुमलेबाजी करती है, एक मौका केजरीवाल को देना चाहिए। इस पर केजरीवाल ने भी इस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा है कि इस वजह से ये लोग इतने घबराए हुए हैं। इसी वजह से दिल्ली में इतने झूठे केस हो रहे हैं। गुजरात में आगामी चुनाव एक जन आंदोलन बन चुका है, आंदोलन बन चुका है। पंजाब में क्या हुआ आप जानते हैं, कैसे एड़ी चोटी का जोर लगाया गया, लेकिन आम आदमी पार्टी ने कैसे सत्ता हासिल कर ली। वैसे ही गुजरात में जब से जब अपनी स्कीमों के साथ अरविंद केजरीवाल मैदान में उतरे हैं, तब से भारतीय जनता पार्टी के हाथ पांव फूल गए हैं। आप देख सकते हैं कि मोदी जी की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी सभाओं में भीड़ नहीं आ रही है, तो सरकारी बसों में भर भर कर भीड़ लाई जा रही है। ऐसा ही कुछ उत्तर प्रदेश के चुनाव में भी हुआ था, खबरें सामने आई थी, आपको याद ही होंगी, अगर नहीं याद है तो कुछ खबरें दिखा देती हूँ आपको। देखिएगा उत्तर प्रदेश के चुनाव में क्या हुआ था। वाह सरकार, पीएम की सभा के लिए दो लाख की भीड़ जुटाने के लिए सरकार देगी दो हजार बसें। तो ये दैनिक भास्कर की खबर है। एक और खबर दैनिक भास्कर की ही देखिएगा, इसमें लिखा है कि कानपुर योगी की रैली में भीड़ जुटाने का जिम्मा अफसरों पर, 30 सितंबर को है सीएम की सभा। सरकारी योजनाओं का लाभ लेने वाले हजारों लोगों को घर से रैली तक पहुंचाएंगे अधिकारी। कौन? सरकारी अधिकारी। आज तक की खबर देखिएगा, इसमें लिखा है पीएम मोदी के कार्यक्रम के लिए सुल्तानपुर के डीएम ने मांगी 2000 बसें, लेटर वायरल। तो इस तरह की उत्तर प्रदेश में भी खबरें सामने आई थी कि भीड़ नहीं आ रही है, सरकारी बसों में भर भर कर ले जाई जा रही है, लोग भूखे हैं, प्यासे हैं, उनको सिर्फ बैठा दिया जा रहा है, कोई पूछ नहीं की जा रही है। और इसी तरीके का डीएम का एक लेटर भी वायरल हुआ था जिससे भारी फजीहत हुई थी। उत्तर प्रदेश योगी का गढ़ माना जाता है, गुजरात मोदी का गढ़ माना जाता है। जब गढ़ माना जाता है, इनका सिक्का चलता है, तब यहाँ पर ये हाल है कि भीड़ नहीं आ रही है। भीड़ ने साफ-साफ नकारा है, भीड़ नहीं आ रही है, सरकारी बसों में भर भर कर भीड़ लाई जा रही है। आपने उत्तर प्रदेश के चुनाव के समय तस्वीरें देखी, हमने भी आपको सभाओं की तस्वीरें दिखाई कि कैसे खाली कुर्सियां पड़ी हुई हैं और खाली कुर्सियों को ही भाषण सुनाया जा रहा है। उसी तरीके से गुजरात में हाल ना हो जाए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फजीहत ना हो जाए, इसलिए भाड़े की भीड़ बुलाई गई। लेकिन भाड़े की भीड़ को लेकर भी खुलासा हुआ तो आम आदमी पार्टी ने भारी बेइज्जत किया है और मोदी सरकार पर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ब्रांड बनाने की कोशिश की जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ वीडियो भी सामने आए हैं गुजरात के ही दौरे के। आप वीडियो देखिएगा, कुछ वीडियो सामने आए हैं, इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी किसी तरह का प्रचार और प्रसार का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। आप देखिए गुजरात में ही गाड़ी में जा रहे हैं, लाइट जल रही है, कैसे हाँ नमस्कार कर रहे हैं और कैसे निकल जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि सिर्फ मोदी जी की तरफ लाइट जल रही है। इसी वीडियो को शेयर करते हुए बीवी श्रीनिवास लिखते हैं कि ये मोदी जी की गाड़ी में सिर्फ उनकी तरफ वाली फ्लैश लाइट ही क्यों जलती है? ये तो भगवान ही जानता है सिर्फ उनकी ही तरफ वाली फ्लैश लाइट क्यों जलती है, सिर्फ उनकी ही गाड़ी में कैसे लगातार कैमरे वाले सामने आ जाते हैं, कैसे आपने देखा है कैसे प्रचार प्रसार किया जाता है, भारी प्रचार प्रसार किया जाता है और उसके बावजूद भी जब भीड़ न जुटे तब भी प्रचार प्रसार और ब्रांड बनाने के लिए भाड़े की भीड़ को खड़ा कर दिया जाता है। एक और वीडियो है, गुजरात का ही है, दो दिवसीय दौरे पर है, 27 अगस्त और 28 अगस्त के दौरे पर। देखिए गुजरात की आज की तस्वीर है जिसमें उनका, उनके जब वो मंच पर जा रहे होते हैं तो एक शख्स आता है पड़ोस में और गिर जाता है, गिर जाता है, जो साथ में व्यक्ति खड़ा होता है उनको उठाता है, खड़ा करता है, लेकिन मोदी जी को तो देखिए जैसे कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, अपने प्रचार प्रसार में जुटे हैं, कैमरे का एंगल नहीं बिगड़ना चाहिए, वहीं के वहीं डटे खड़े हुए हैं। कहा जाता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बड़े संवेदनशील हैं, जब कब मोर आकर अगर शीशे पर ठक ठक करता है तो उन्हें पता चल जाता है कि उन्हें भूख लगी है, इसलिए अमित शाह कह प्रचार करते हैं कि मोदी जी बड़े संवेदनशील हैं। लेकिन संवेदनशीलता तो देखिए कि पास में खड़ा व्यक्ति गिर जाता है लेकिन इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये अपने जो कैमरे का एंगल है उसके हिसाब से ही खड़े रहते हैं। खैर गुजरात में क्या हाल हुआ है, कैसे जो ये सभाएं की जा रही हैं, करोड़ों का लोकार्पण किया जा रहा है, ये जो पूरा जो क-, क-, पूरा पूरा का पूरा चुनावी जो प्रचार है किस तरीके से फ्लॉप हो चुका है, आप तस्वीरों से, खबर से और भाड़े की भीड़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस खबर पर और जो तस्वीरें सामने आई हैं उस पर और जो भाड़े की भीड़ बुलानी पड़ रही है गुजरात में उस पर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।